Hello students, welcome to the bamsclasses.com. आज के swasthvrt के लेक्चर में हम syllabus के फर्स्ट पेपर के syllabus के आ, कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। पहला पॉइंट है स्वस्थ और स्वास्थ्य की परिभाषा, दूसरा swasthvrt की परिभाषा, तीसरा आरोग्य लक्षण जिसे स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण भी कहते हैं, और चौथा पॉइंट है swasthvrt का प्रयोजन। तो चलिए पहले पॉइंट की ओर चलते हैं। पहला पॉइंट है स्वस्थ की परिभाषा और स्वास्थ्य की परिभाषा। तो स्वस्थ क्या होता है? विकार रहित अवस्था को स्वस्थ कहते हैं। विकार मतलब कि जिसके शरीर में कोई डिजीज़ ना हो, कोई रोग ना हो, ऐसी अवस्था स्वस्थ है। और उसी स्व, स्व, जो स्वस्थ व्यक्ति है उसी के भाव को क्या कहते हैं? स्वास्थ्य कहते हैं। ठीक है, कुल मिला के ये दोनों ही एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो जो स्वस्थ, जो व्यक्ति स्वस्थ होगा उसका स्वास्थ्य अच्छा होगा। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। swasthvrt की परिभाषा एक बहुत ही प्यारा सा श्लोक है। स्वस्मिन स्थाने स्वस्मिन कर्माणि स्वसुरूपे स्थीयते ततः व्रतम स्वस्थ व्रतम। ठीक है, स्वस्मिन स्थाने अपने अपने स्थान पे, स्वस्मिन कर्माणि अपने अपने काम को, स्वसुरूपे स्थीयते और अपने अपने रूप में, प्राकृतिक रूप में रहे, तत्व्रतम स्वस्थ व्रतम। तो किसकी बात हो रही है? दोषों की बात हो रही है। तो देखते हैं क्या है कि ऐसे आहार विहार का हम सेवन करें, ऐसे आहार विहार का पालन करें जिससे दोष धातु मल की बात हो रही है, दोष धातु मल अपने अपने स्थान पर रहें, अपने अपने कर्म को करें और अपने अपने प्राकृतिक रूप में रहें। तो ऐसे आहार विहार का पालन करना ही क्या है? स्वस्थ व्रत है। अभी ऐसे मैं इस चीज़ को बता देता हूँ, स्वस्थ मतलब कि हेल्थ और व्रत मतलब कि विहार, मतलब कि पालन। ठीक है, तो जो हम कार्य कर रहे हैं स्वस्थ रहने के लिए, जो हम कार्य करते हैं वो क्या है? स्वस्थ व्रत। मतलब कि जो हम आहार विहार का सेवन करते हैं अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए, वो स्वस्थ व्रत है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, आरोग्य लक्षण। नेक्स्ट टॉपिक है आरोग्य लक्षण, जिसे स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण कहते हैं। यहाँ भी एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट श्लोक है और इस श्लोक को याद करना ही है। आचार्य सुश्रुत के द्वारा इस श्लोक कहा गया है। समादोष है समाग्नि समधातु मलक्रिया प्रसन्न आत्मा इंद्रिय मना स्वस्थ इत्यभिधीयते। दोबारा से प्रोनाउंसिएशन देखिए। समादोष समाग्निश्च समधातु मलक्रिया प्रसन्न आत्मा इंद्रिय मन स्वस्थ इत्यधीयते। सम दोष मतलब कि समान दोष, तो दोष जो है सम अवस्था में हो, समाग्निश्च अग्नि सम अवस्था में हो, सम धातु मलक्रिया धातु भी सम अवस्था में हो, समान अवस्था में हो, बैलेंस हो, और मल की क्रिया भी समान हो रही हो, सामान्य क्रिया हो रही हो। प्रसन्न आत्म इंद्रिय मना, ये वर्ड तीन चीज़ों से मिलके बना हुआ है, आत्म इंद्रिय और मना, आत्मा इंद्रिय और मन प्रसन्न हो, ऐसे व्यक्ति को हम स्वस्थ व्यक्ति कह सकते हैं, यह स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति कहते हैं। तो ये आरोग्य के लक्षण या स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण थे। ठीक है, तो जिस व्यक्ति के दोष अग्नि धातु सम अवस्था में हो, मल की क्रिया सामान्य हो, आत्मा इंद्रिय और मन प्रसन्न अवस्था में हो, वह स्वस्थ व्यक्ति है। नेक्स्ट चलते हैं swasthvrt का प्रयोजन। इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, जो ayurveda का प्रयोजन होता है वही swasthvrt का भी प्रयोजन होता है। तो प्रयोजन क्या है कि स्वास्थ्य के स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगी के रोग का निवारण करना। तो जो स्वस्थ है उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगी के रोग का निवारण करना, ये swasthvrt का भी प्रयोजन होता है और ayurveda का भी प्रयोजन होता है। तो आज की स्लाइड में इतना ही। सिलेबस के नेक्स्ट पॉइंट जो है swasthvrt के हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।